नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आपके दोस्तों आंसर की आ गई है, तो अब आपके बाद आपके vdo bharti एग्जाम की कट ऑफ क्या रहने वाली है, तो आज के वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। और साथ ही आपका result कब तक आ सकता है और आपको बोनस अंक भी मिलेंगे या नहीं, क्योंकि आप सभी को पता है आपके जो भी पेपर हुआ था उसमें आपके कुछ सवाल आउट ऑफ सिलेबस आए थे, जिस वजह से कुछ अभ्यर्थी ये मांग कर रहे थे क्या हमें बोनस अंक मिलेंगे या नहीं। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, इसके साथ आपकी एक और न्यूज़ अभी भी वायरल चल रही है कि आपकी जो vdo bharti का एग्जाम हुआ था उसके बाद एक ऐप से आपके साठ क्वेश्चन भी आ रहे थे, तो वो भी आपके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। क्योंकि यदि आपके सच में यदि पेपर लीक हुआ है तो ये आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है जिन जिन अभ्यर्थियों ने पहले तो vdo bharti का एग्ज़ाम दिया था, उसके बाद मेंस का एग्ज़ाम दिया, दोनों पेपर इतने हार्ड लेवल के आए और उसके बाद जब ये कहा जा रहा है कि आपका पेपर लीक भी हो गया है, तो ये बहुत ही अभ्यर्थियों के लिए चिंता का विषय है। क्योंकि साथियों, यदि सच में यदि आपका पेपर ये लीक हुआ है तो आपकी कट ऑफ ज़्यादा भी जा सकती है और यदि नहीं हुआ है तो आपकी कट ऑफ औसत ही रहने का अनुमान है। तो साथियों, अब आपके कट ऑफ को लेकर बात करते हैं कि आपकी कट ऑफ क्या-क्या रह सकती है। तो जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन में देख सकते हैं, विडो कैटेगरी की कट ऑफ सत्तर प्लस तक जा सकती है, एक्स सर्विसमैन की 90 प्लस, स्पोर्ट्स कैटेगरी की कट ऑफ 105 प्लस अंकों तक जा सकती है। साथियों, ये जो मैं आपकी कट ऑफ बता रहा हूँ वो नॉन टीएसपी एरिया की है। तो अब हम अगली कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। आपके gram sevak की अगली कैटेगरी है एसटी कैटेगरी। इसमें मेल कैटेगरी की कट ऑफ 105 प्लस अंकों तक जा सकती है, वहीं फीमेल की 100 प्लस अंकों तक जा सकती है। अब अगली कैटेगरी है एससी कैटेगरी। इसमें आपकी मेल कैटेगरी की कट ऑफ 110 अंकों तक जा सकती है, वहीं फीमेल की 105 अंकों तक जा सकती है। वैसे साथियों, ये जो मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूँ, कई अभ्यर्थियों को ये कट ऑफ बहुत ज़्यादा लग रही होगी, वो इसीलिए क्योंकि उन्होंने जो पेपर दिया था वो काफ़ी हार्ड लेवल का आया था और इस वजह से आप सभी को ये लग रहा था कि ये कट ऑफ बहुत ज़्यादा है। लेकिन साथियों, यदि आपका पेपर कई जगह पर ऐसी बात भी चल रही है कि आपका लीक हुआ है, तो आपका लीक हुआ होगा तो आपकी कट ऑफ ज़्यादा भी जा सकती है। और साथियों, यदि आपको फाइनल सिलेक्शन चाहिए तो कम से कम आपको इतने तो नंबर लाने ही पड़ेंगे। हो सकता है एक या दो अगर कम अंक हो तो उसका कोई अधिक बात का चिंता नहीं है, लेकिन इतना तो आपको औसत लेकर चलना ही चाहिए। तो अब हम आपको अगली कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। अगली है आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी। इसमें आपके मेल कैंडिडेट की कट ऑफ 115 प्लस अंकों तक जा सकती है, वहीं फीमेल की 110 अंकों तक जा सकती है।
साथियों, ये जो कट ऑफ है ये अनुमानित कट ऑफ है, हो सकता है इससे भी कम कट ऑफ जा सकती है। साथियों, जो अनुमान हम लेके चल रहे हैं वो अनुमान कम से कम ज़्यादा नहीं जाए, उससे कम ही जाए, इस हिसाब से ये कट ऑफ बनाई गई है। साथियों, जब आपकी आंसर की आई थी तब हमने ये पता किया कि बहुत सारे अभ्यर्थियों के नंबर भी आ रहे हैं और कई अभ्यर्थियों के कम भी नंबर आ रहे हैं। तो आपकी अगली कैटेगरी है एमबीसी कैटेगरी। इसमें मेल कैंडिडेट की कट ऑफ 120 प्लस अंकों तक जा सकती है, वहीं आपके फीमेल कैटेगरी की कट ऑफ 115 प्लस अंकों तक जा सकती है। अगली कैटेगरी है ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी में आपके मेल कैंडिडेट की कट ऑफ 125 प्लस अंकों तक जा सकती है, वहीं फीमेल कैटेगरी की कट ऑफ 120 प्लस अंकों तक जा सकती है। साथियों, मैं एक बार आपको फिर से बता देना चाहता हूँ, ये जो कट ऑफ बता रहा हूँ वो मैं मैक्सिमम कट ऑफ बता रहा हूँ और इससे या तो ज़्यादा जाने की बहुत ही कम संभावना है, इससे आपकी कम ही कट ऑफ रहेगी। तो इस वजह से ज़्यादा अभ्यर्थी ये चिंता ना करें कि हमारी कट ऑफ इतनी जाएगी। तो साथियों, ये जो कट ऑफ मैंने आपको बताई है ये बहुत ही ज़्यादा है, इससे आपकी कम ही कट ऑफ जाएगी। तो अब हम अगली कैटेगरी के बारे में बात करते हैं। अगली है जनरल कैटेगरी। इसमें मेल कैंडिडेट की कट ऑफ 130 प्लस अंकों तक जा सकती है, वहीं फीमेल कैटेगरी की कट ऑफ 125 अंकों तक जा सकती है। तो साथियों, जो आपके ग्राम विकास अधिकारी की कट ऑफ थी वो मैंने आपको बता दी। अब साथियों, आप जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं तो एक बार आपके जितने भी नंबर बन रहे हैं वो एक बार ईमानदारी से अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि उसके बाद ही हमें सभी को पता चलेगा कि आपके वास्तव में कितने नंबर है। और साथियों, यदि आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए थे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।